दोस्तों नमस्कार, आदाब, मैं हूं फराज चौधरी। किसान आंदोलन को आप जानते हैं 50 दिन से ऊपर हो चुके हैं, 50 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं किसानों को दिल्ली की सरहदों को घेरे हुए, मगर इस पूरे 50 दिन से ऊपर के वक्त में हमें एक भी लम्हा ऐसा नहीं दिखाई दिया जहां हम ये समझ सकें कि हाँ, केंद्र सरकार ने इस पूरे किसान आंदोलन को अच्छी तरीके से संभाला है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि आप देखिए कितने ऑप्शंस अपनाए गए सरकार द्वारा, कितने तरीके अपनाए गए किसान आंदोलन को रोकने के लिए। किसानों के ऊपर लाठीचार्ज भी करवाया गया, किसान नहीं रुके। किसानों के ऊपर आंसू गैस के गोले दगवाए गए, किसान जब भी नहीं रुके। कई किसानों ने अपनी ज़िंदगी से हाथ धो लिया, वो शहीद हो गए इस किसान आंदोलन में, मगर फिर भी किसानों की हिम्मत नहीं टूटी और इस आंदोलन को 50 दिन से आज ऊपर हो चुके हैं। अब एक और नया तरीका अपनाया है केंद्र सरकार ने किसान आंदोलन को टारगेट करने के लिए, और उस तरीके का नाम है एनआईए यानी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। मैं आपको पूरी खबर बताऊंगा कि आखिर एनआईए के ज़रिए किस तरीके से सरकार ने किसान आंदोलन में बैठे हुए किसानों को टारगेट करना शुरू कर दिया है खालिस्तानी के नाम को लेकर। पूरी खबर आपकी स्क्रीन पर है। एनआईए समन पर किसान नेताओं ने जताई नाराजगी। मैं आपको पूरी खबर पढ़ के सुना रहा हूं, ये नाम भी बताऊंगा कि कैसे कैसे जो संगठन के प्रमुख हैं, नेता हैं, उन सबको टारगेट किया जा रहा है ताकि इस किसान आंदोलन की जो रीढ़ की हड्डी है, बैकबोन जो है, जो ताकत है, उसे ही तोड़ दिया जाए। तो एनआईए ने किसान नेता बलदेव सिंह सिरसा और पंजाबी अभिनेता दीप सिद्धू को रविवार को सिख फॉर जस्टिस से संबंधित एक मामले में पूछताछ के लिए बुलाया। इस पर किसानों ने अपनी नाराजगी भी जताई है। एनआईए ने न्यायिक दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 160 के तहत सिख फॉर जस्टिस से संबंधित मामले में गवाह के रूप में पूछताछ के लिए लगभग 40 लोगों को समन भेजा है। एनआईए ने सिर्फ पूछताछ के लिए धारा 160 के तहत 40 लोगों को समन भेज दिया है इस किसान आंदोलन में। और आगे अगर इस बात पर आपत्ति नहीं जताई गई, उंगली नहीं उठाई गई, तो पता नहीं ये 40 का जो नंबर है, आंकड़ा है, ये कब 40 400 पहुंच जाए, कब ये 40,000 पहुंच जाए, कुछ नहीं पता है। आगे सुनिए, इन सभी को 17 से 19 जनवरी के बीच की तारीखें दी गई हैं। इनके अलावा 60 लोगों को समन भेजा गया है जिन्हें 19 से 21 जनवरी के बीच तलब किया गया है। मैं आपको बता रहा था ये नंबर सिर्फ 40 है और अब इनसे 40 इन 40 नंबर से अलग, 40 लोगों से अलग 60 लोगों को और समन भेजा गया है जिनने जिन्हें 19 से 21 जनवरी के बीच वहां पर हाजिर होना है पूछताछ के लिए एनआईए के पास। आगे सुनिए, समन किए गए लोगों में किसान नेताओं के अलावा धार्मिक और सामाजिक संगठनों के प्रमुखों के साथ साथ कलाकार, ट्रांसपोर्टर, आड़तीय, पेट्रोल पंप संचालक, जत्थेदार व अन्य कई लोग शामिल हैं। आप यहाँ देख सकते हैं, सिर्फ किसानों को समन नहीं भेजा गया है, हर एक वो व्यक्ति जो इस किसान आंदोलन में है, जिसने किसानों का समर्थन किया है, किसान आंदोलन का समर्थन किया, समर्थन किया है, उन सभी को समन भेजा गया है। फिर चाहे वो ट्रांसपोर्टर हो, फिर चाहे वो ड्राइवर हो, फिर चाहे वो पेट्रोल पंप संचालक ही क्यों ना हो। आगे सुनिए, समन 15 जनवरी को जारी किए गए हैं। किसान नेता और क्रांतिकारी किसान यूनियन के प्रमुख दर्शन पाल सिंह ने कहा कि समन पाने वालों में वो लोग भी हैं जिन्होंने जान गंवाने वाले किसानों के परिजनों को परिजनों की आर्थिक मदद की। मतलब 50 से ज़्यादा जिन किसानों ने, लोगों ने अपनी शहादत दे दी इस आंदोलन के लिए, अपनी जान गंवा दी, उन लोगों की जिन लोगों ने सहायता की थी, आर्थिक मदद की थी, फाइनेंशियल उनकी हेल्प की थी, उन लोगों को भी समन भेजा गया है एनआईए द्वारा। ये कितनी शर्मनाक बात है हमारे लिए। पहले तो हमारे देश के किसान सड़कों पर सड़कों पर बैठे रहते हैं, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उसके बाद 50 से ज़्यादा लोग अपनी जान गंवा देते हैं, कोई बीमारी के कारण, कोई खुद ही आत्महत्या कर लेता है, फिर भी किसी के कानों में जून नहीं रेंगती है। और अब हद तो जब हो गई जब उन्हीं लोगों की मदद करने वाले लोगों को भी समन भेजा गया है। आगे सुनिए, उन्होंने कहा कि कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के साथ हुई पिछली बैठक में एनआईए के मामलों का मुद्दा उठाया गया था, जिस पर उन्होंने कहा कि वो देखेंगे, मगर अभी तक नहीं देखा है। भारतीय किसान यूनियन डकौंदा के बूटा सिंह बुर्जिगल का दावा है कि नोटिस पाने वालों में कई जत्थेदार भी शामिल हैं। दर्शनपाल सिंह ने कहा कि आनन फानन में रविवार को एनआईए ने पूछताछ के लिए तलब किया ताकि इसे सोमवार को सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई में आधार बनाया जा सके। आप पूरा प्लान यहाँ सुनिए। दर्शनपाल सिंह इस बात को बता रहे हैं कि आनन फानन में रविवार को एनआईए ने पूछताछ के लिए तलब किया ताकि इसे सोमवार को यानी अगले दिन सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई में आधार बनाया जा सके। फिर वो कहते हैं इसी आधार पर सरकार सुप्रीम कोर्ट में खालिस्तान की घुसपैठ का हलफनामा दाखिल कर सकती है। आप टाइमिंग देख लीजिए, मंडे को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी थी और संडे को उन लोगों को समन भेजा गया है, तलब उन्हें किया गया है ताकि अगले दिन कोर्ट में खालिस्तानी होने की जो घुसपैठ, खालिस्तानी घुसपैठ होने की दावा कर सके सुप्रीम कोर्ट में सरकार। ये पूरा खेल आप समझ सकते हैं। किसानों के प्रदर्शन का समर्थन करने वाले लोगों को एनआईए के नोटिस पर किसान नेता राकेश टिकैत कहते हैं, जो लोग आंदोलन का हिस्सा बनना चाहते हैं इन्हें उन्हें अदालती मामलों, जेल और संपत्ति की ज, ज, संपत्ति की जब्ती के लिए तैयार रहना चाहिए। मतलब जो लोग भी इस किसान आंदोलन के समर्थक हैं, समर्थन करना चाहते हैं, वो जेल जाने के लिए तैयार रहें, वो अदालत में जाने के लिए तैयार रहें और उनकी ज़मीन जब्त भी हो सकती है, वो इसके लिए भी तैयार रहें, ये राकेश टिकैत साहब कह रहे हैं। अब मैं आपको फटाफट से कुछ नाम बता रहा हूँ जिनको ये समन भेजा गया है, तलब उन्हें किया गया है। किसान नेता व लोक भलाई इंसाफ वेलफेयर सोसाइटी के प्रधान हैं बलदेव सिंह सिरसा व उनके बेटे मेहताब सिंह सिरसा। भाकीयू कदिया के नेता हैं हरमीत सिंह कदिया। सिख सूद सिख यूथ फेडरेशन भिंडरावाला के वरिष्ठ उपाध्यक्ष हैं भाई रणजीत सिंह दमदमी टकसाल। कलाकार दीप सिद्धू के भाई मनदीप सिद्धू, नौजीत सिंह नौजीत सिंह बोलेवाल, प्रदीप सिंह लुधियाना, परमजीत सिंह अकाली, सुरेंद्र सिंह टिकरीवाला, बंदी सिंह रिहाई मोर्चा के नेता मोजंग सिंह लुधियाना आदि। यहाँ मैंने आपको कुछ नाम बताए हैं, मगर ये आंकड़ा, ये जो नंबर है, ये नाम की जो लिस्ट है, ये काफ़ी लंबी है। इन लोगों को समन भेजा गया है और आगे पता नहीं कितने और लोगों को समन भेजा जाएगा, क्योंकि लाखों की संख्या में किसान सड़कों पर बैठे हुए हैं और सरकार ने अब एक नया तरीका ढूंढ लिया है कि लाइन करके मौकों मौकों पर समन भेजे जाएंगे एनआईए द्वारा किसानों को, अलग अलग लोगों को जो भी इस किसान आंदोलन से जुड़े हुए हैं उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा। खालिस्तानी खालिस्तानी जो शुरू से पहले दिन से भारतीय जनता पार्टी के नेता आरोप लगा रहे हैं इस किसान आंदोलन पर कि इसमें खालिस्तानी हैं, वो लोग हैं जो देश को तोड़ना चाहते हैं, आतंकवादी भी हैं, ये सब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की करतूत है। और यही मुद्दा आप आज देख सकते हैं कितना बड़ा बन चुका है कि आखिर सुप्रीम कोर्ट में भी अब ये हलफनामा दायर किया जाएगा कि इस किसान आंदोलन में खालिस्तानी भी हैं जो देश को तोड़ना चाहते हैं। खैर, आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। खबर आपको पसंद आई हो तो इसे आगे शेयर कीजिए, साथ में हमारे चैनल india fire news को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आपको सारी अपडेट्स मिलती रहें। आप मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।